दोस्तों Digital Marketing Guruji के एक और शानदार और नॉलेजेबल वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए गूगल के ऊपर एक free website को कैसे बना सकते हैं। देखिए दोस्तों ये वीडियो आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका खुद का बिजनेस है और आप अपने बिजनेस के लिए फ्री में दोस्तों गूगल पे वेबसाइट बनाना चाहते हैं या फिर दोस्तों नया बिजनेस आप शुरू कर रहे हैं और नए बिजनेस की शुरुआत के लिए आप फ्री में दोस्तों गूगल पे वेबसाइट बनाना चाहते हैं अपनी, तो ये वीडियो आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए इस वीडियो में आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गूगल के ऊपर एक free website बना के भी दिखाऊंगा और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस प्लेटफॉर्म पे जाके आप गूगल के ऊपर अपनी एक free website बना सकते हैं, आपको गूगल के ऊपर अपना डोमेन नेम फ्री में कैसे लेना है, Hosting कैसे फ्री में लेनी है, आपको टेम्पलेट कैसे चूज करना है, अपनी वेबसाइट को अपने बिजनेस के अनुसार कस्टमाइज कैसे करना है। इस वीडियो में आज मैं आपको ए टू जेड संपूर्ण जानकारी दूंगा और वीडियो में आज मैं आपको आपके बिजनेस के अनुसार एक प्रोफेशनल वेबसाइट आप कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आज आपको सिखाऊंगा। तो अगर आप भी दोस्तों कोई बिजनेस रखते हैं, आपके बिजनेस के लिए भी गूगल के ऊपर अपनी एक free website बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल Digitalmarketingguruji पे पहली बार आए हैं, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर मैं आपके लिए डालता रहता हूं डेली नॉलेजेबल वीडियोस, जिन वीडियोस को आप देख सकते हैं और आप अपना नॉलेज और स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। तो Digital Marketing Guruji चैनल को मिस मत करना और हर वीडियो का नोटिफिकेशन अगर आपको टाइम पे चाहिए तो बेल आइकन बटन जरूर प्रेस कर देना। देखिए गूगल पे free website बनाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले दोस्तों आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप करना है google sites और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने sites dot google dot com का जो Official website है उसका लिंक आपके सामने आ रहा है। तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने साइन अप करने के लिए एक ईमेल डालने का जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे मिल रखा है। तो यहाँ पे देखिए आप जिस भी मेल आईडी का इस्तेमाल करके साइट डॉट गूगल डॉट कॉम पे अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं और इस मेल आईडी की मदद से आप अपनी free website को बनाना चाहते हैं, वही मेल आईडी आपको यहाँ पे चूज करनी है। तो देखिए मैं ये वाला मेल आईडी यहाँ पे चूज कर लेता हूँ। देखिए मेल आईडी लॉगिन करने के बाद अब आपके सामने इस प्रकार से कुछ जो है साइट्स डॉट गूगल डॉट कॉम का जो कंप्लीट डैशबोर्ड है वो आपके सामने खुल जाएगा। और इस प्रकार से डैशबोर्ड खुलने के बाद अब आप अपने लिए यहाँ पे आसानी से एक free website को बना सकते हैं। देखिए free website को बनाने से पहले अगर आप यहाँ पे जानना चाहते हैं तो आप यहाँ पे गूगल डॉट साइट्स डॉट कॉम को थोड़ा बहुत पहले समझ लीजिए ताकि अपनी free website को आसानी से यहाँ पे बना सकें।
देखिए अगर आपकी कोई यहाँ पे ऑलरेडी साइट्स हैं तो वो सारी की सारी साइट्स आपको यहाँ पे दिखेगी, आपकी क्लासिक साइट्स यहाँ पे दिखेगी, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, शीट्स है, स्लाइडर है, फॉर्म आपने बनाया हुआ अपनी वेबसाइट के लिए, तो वो आपको यहाँ पे दिखेगा। अगर आप कोई डॉक्यूमेंट्स वीडियोस अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको ड्राइव दिखेगा। तो ये सारा google sites का मेन्यू है जिसकी मदद से आप अपनी वेबसाइट को मैनेज कर सकते हैं। अब अपनी free website आप कैसे बनाएंगे वो आप समझ लीजिए। देखिए free website बनाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको प्लस का बटन दिया हुआ है और यहाँ पे देखिए स्टार्ट ए न्यू साइट का ऑप्शन भी आपको दिया हुआ है। तो प्लस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है अगर आपको नई साइट बनानी है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं जैसे हमने प्लस बटन पे क्लिक किया, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने गूगल के अंदर जो साइट बनाने का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है वो अब आपके सामने खुल चुका है। और यहां से दोस्तों आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। जो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूं वही प्रोसेस आप फॉलो करना, जो प्रोसेस मैं यूज करूंगा वो आप फॉलो करेंगे तो आप भी अपने बिजनेस के लिए आसानी से वेबसाइट को बना पाएंगे। देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पे थीम का ऑप्शन मिल रहा है, ये आपकी पूरी की पूरी प्रॉपर थीम है जिसके अंदर आप अपनी वेबसाइट को बनाएंगे। थोड़ा आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे तो साइड में देखिए आपके यहाँ पे पूरे मेन्यू है, मेन्यू के अकॉर्डिंग आप अपनी वेबसाइट को बिल्ड करेंगे। देखिए अब मैं आपको वेबसाइट बिल्ड कैसे करते हैं वो बता देता हूं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, आपकी जो साइट है उसका नाम डालना है। तो मैं यहाँ पे देखिए वॉक्स मीडिया यहाँ पे साइट का नाम डाल देता हूं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको लोगो कुछ ऐड करना है तो देखिए अगर आपके पास लोगो है तो आप अपना लोगो अपलोड कर सकते हो, यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन आपको मिलेगा। अगर आपके पास लोगो नहीं है, नाम डालना चाहते हैं तो नाम भी डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यह पेज टाइटल के अंदर भी आप चाहें तो अपनी वेबसाइट का नाम डाल सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे वॉक्स मीडिया डाला। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ये स्लाइडर दिख रहा है, तो स्लाइडर में आप अपना एक इमेज लगा लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अपलोड इमेज का ऑप्शन भी आ रहा है और सिलेक्ट इमेज का ऑप्शन भी आ रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करूंगा और गूगल के अंदर जो फ्री इमेजेस है, मैं देखिए यहाँ पे सर्च पे क्लिक करता हूं और डिजिटल मार्केटिंग पे मैं क्लिक करूंगा। मैं डिजिटल मार्केटिंग सर्च करूंगा क्योंकि मेरा जो काम है वो डिजिटल मार्केटिंग का है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग डाला और डिजिटल मार्केटिंग में सर्च कर लेता हूं। तो ये देखिए डिजिटल मार्केटिंग के कुछ ग्राफिक्स आ रहे हैं, मैं इनमें से एक चूज कर लूंगा और सेलेक्ट बटन में आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सेलेक्ट बटन पे क्लिक करोगे, यहां पे आप देख सकते हैं आपके स्लाइडर के अंदर जो इमेज है वो अब लग चुकी है, ठीक है। तो यहां तक आपको कंप्लीट समझ में आ गया। कुछ डाउट है, कुछ पूछना है, आप मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब आपको आगे अपनी वेबसाइट को बनाना है। तो वेबसाइट आप कैसे बनाएंगे देखिए वो आप समझ लीजिए। यहां पे साइड में देखिए आपको इंसर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, यहां पे आपको पेजेस का ऑप्शन दिख रहा है, या आपकी थीम का ऑप्शन दिख रहा है। तो हम यहां पे आप क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे कुछ भी। तो इंसर्ट में देखिए आप क्या-क्या इंसर्ट कर सकते हैं वो आप समझ लीजिए। सबसे पहले देखिए आप ब्लॉक्स इंसर्ट कर सकते हैं। ब्लॉक्स में आपको यहाँ पे चार पांच प्रकार दिखेंगे। तो मैं दोस्तों मेरी सर्विसेज के लिए यहाँ पे ब्लॉक को इंसर्ट करूंगा। तो ये वाला ब्लॉक मैं इंसर्ट करूंगा तो मैं इस पे क्लिक कर दूंगा। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए ये ब्लॉक्स ऑटोमेटिकली आ चुके हैं और अब इसके अंदर हम अपनी सर्विसेज की कंप्लीट डिटेल्स डाल देंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे प्लस बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप सबसे पहले इमेज सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करिए और जो भी आपकी सर्विसेज है, जो भी आपका बिजनेस है, उससे रिलेटेड आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखिए गूगल इमेज सर्च पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए, और मैं यहाँ पे पहला जो अपना सर्विस है वो लगाऊंगा SEO का। तो मैंने यहाँ पे SEO डाला और देखिए SEO का जो है आ चुका है इमेज। मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा और इंसर्ट बटन पे क्लिक करूंगा। तो ये देखिए मेरा पहला जो इमेज है वो लग जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको नीचे SEO भी डालना है, ठीक है, इस प्रकार से SEO डालिए और SEO के बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे वी प्रोवाइड, ठीक है, we provide best SEO services in Jaipur, इस प्रकार से आप अपना एक बार यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों दूसरी सर्विस आप ऐड कर सकते हैं उसी प्रकार से सेलेक्ट इमेज पे क्लिक करो और उसके बाद दोस्तों गूगल सर्च इमेज पे जाना है और यहाँ पे देखिए आपको अगर कुछ भी डालना है, जैसे PPC मैं यहाँ पे डालता हूँ और PPC की देखिए इमेजेस यहाँ पे आ रही है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इमेजेस PPC की चूज कर लूंगा। जैसे मैं ये, ये इमेज पे क्लिक करता हूं और इंसर्ट बटन पे क्लिक करता हूं। उसी प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पे PPC भी डाल देना है और PPC डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन है वो भी आपको डालना है, ठीक है, इस प्रकार से आप जो है डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। उसके बाद दोस्तों एक और सर्विस आपको कुछ ऐसे ही डालना है, तो आप यहाँ पे देखिए एक और सर्विस डाल सकते हो, जैसे आप यहाँ पे वेबसाइट का सर्विस डाल सकते हो। जैसे मैंने वेबसाइट डाला, वेबसाइट बटन पे सर्च करो और देखिए यहाँ पे वेबसाइट आ चुका है, ठीक है। तो मैं इस इमेज को यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूं और यहाँ पे देखिए वेबसाइट डिजाइन मैं सर्विस डाल देता हूं, ठीक है, मैंने वेबसाइट डिजाइन डाला। अब ये आपको थोड़ा प्रोफेशनल बनाना है, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको बना के दिखा रहा हूं, थोड़ा आप प्रोफेशनल बनाना है यहाँ पे इमेजेस वगैरह को, ठीक है। तो यहां तक आपका कंप्लीट हो गया वेबसाइट। अब देखिए आपको वेबसाइट में और कुछ डालना है तो और कुछ डाल सकते हैं। जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और इंसर्ट बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे आपको और क्या डालना है वो आप देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक इमेज डालना चाहूंगा तो यहाँ पे देखिए इमेज पे मैं क्लिक करता हूं और यहाँ पे चूज इमेज पे क्लिक करता हूं, सेलेक्ट इमेज पे मैं क्लिक करूंगा और देखिए गूगल सर्च पे मैं जाऊंगा और यहाँ पे देखिए मैं डिजिटल मार्केटिंग की कोई एक इमेज, इमेज और डालूंगा। आपके बिजनेस की कोई इमेज है तो वो आप डाल सकते हो, ठीक है। मैंने डिजिटल मार्केटिंग यहाँ पे सर्च किया और मैं देखिए डिजिटल मार्केटिंग का एक इमेज यहाँ पे डाल देता हूं अच्छा वाला। तो ये देखिए ये भी इमेज काफी अच्छी लग रही है मुझे, तो मैं ये इमेज चूज कर लेता हूं। स्लाइडर बनाऊंगा मैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सक-, देखिए सेलेक्ट इमेज पे मैं फिर से क्लिक करूंगा और एक और मैं डिजिटल मार्केटिंग की यहाँ पे जो है इमेज सर्च कर लूंगा। ये देखिए एक और मैंने सर्च किया और यहाँ पे देखिए एक और मैं इमेज लगा देता हूँ, काफी अच्छी और अट्रैक्टिव इमेज हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। इंसर्ट बटन पे क्लिक करूंगा और देखिए दो हो चुकी है, ठीक है। अब आपको इंसर्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इंसर्ट बटन पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो इमेजेस है वो यहाँ पे लग गई है।
तो इस प्रकार से आप अपनी इमेजेस को भी आसानी से लगा सकते हो, ठीक है। आप इसको अगर बड़ा करना चाहते हैं, देखिए इसको आप इस प्रकार से बड़ा भी कर सकते हो, तो ये आपकी पूरी वेबसाइट के अंदर आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए आप अपनी इमेजेस को लगा सकते हैं। अब देखिए आपको कुछ बटन वगैरह लगाना है, ठीक है, तो बटन वगैरह लगा सकते हो। जैसे बटन पे क्लिक किया और यहाँ पे कॉल अस कर दो, जैसे कॉल अस मैंने किया, लिंक आपको लगाना है तो लिंक आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो लिंक तो अभी हमारे पास नहीं है तो अभी हम बटन नहीं लगाएंगे, बाद में लगा देंगे। अब आपको और कुछ ऐड करना, जैसे यहाँ पे देखिए कुछ भी आपको ऐड करना है, जैसे आपको कैलेंडर ऐड करना है, यूट्यूब ऐड करना है, आपको गूगल मैप्स ऐड करना है, डॉक्यूमेंट्स ऐड करना है, स्लाइडर ऐड करना है, सीट ऐड करनी है, फॉर्म ऐड करना है, तो वो आप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे गूगल मैप्स पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे देखिए गूगल मैप्स ऐड करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे देखिए जयपुर का लोकेशन डालूंगा, जयपुर राजस्थान, ठीक है। और जयपुर राजस्थान डालने के बाद दोस्तों मैं सेलेक्ट बटन पे क्लिक करूंगा और जैसे दोस्तों सेलेक्ट बटन पे क्लिक करोगे, ये देखिए आपका गूगल मैप्स आ चुका है। इस प्रकार से इसको आप बड़ा कर सकते हैं। जैसे आप इसको बड़ा करेंगे, देखिए गूगल मैप्स आपके सामने आ चुका है। लास्ट में देखिए दोस्तों आप चाहें तो फॉर्म भी लगा सकते हैं, तो आप फॉर्म्स पे क्लिक करो और फॉर्म्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे अभी कोई फॉर्म नहीं है तो गूगल का फॉर्म भी आपको बनाना पड़ेगा। गूगल फॉर्म बनाने के बाद आप उसको इंसर्ट कर सकते हैं यहाँ पे आसानी से। गूगल फॉर्म कैसे बनाएंगे वो आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करना, मैं आपके लिए उस पर एक पूरा प्रॉपर वीडियो बना के दे दूंगा ताकि आप गूगल फॉर्म बना पाएं और गूगल फॉर्म बनाने के बाद इस प्रकार से आप अपनी वेबसाइट भी बना पाएं और अपने बिजनेस को गूगल की free website बना के रन कर पाएं। देखिए यहां तक आपकी वेबसाइट कंप्लीट बन चुकी है। अब आपको इसके अंदर और कुछ ऐड करना है तो वो भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यूट्यूब पे मैं क्लिक करता हूं और यूट्यूब वीडियोस में यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूं। जैसे Digital Marketing Guruji मैं यहाँ पे डालूंगा, ठीक है, गुरुजी मैंने यहाँ पे डाला और एंड सर्च बटन पे आपको क्लिक करना है। अब देखिए मेरे यहाँ पे काफी सारे वीडियोस आ चुके हैं, मैं इनको चूज कर लेता हूँ और सेलेक्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। इसी प्रकार से दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पे देखिए इसको बड़ा बना सकते हैं वीडियो को, ठीक है, इस प्रकार से वीडियो को आप बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो इसको छोटा भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो दो करना चाहते हैं तो आप देखिए डुप्लीकेट कर लो और डुप्लीकेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आप साइड में लेके आओ और देखिए दो वीडियोस आपके लग चुके हैं। इस प्रकार से आप अपने YouTube के वीडियोस को भी लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको फुटर बनाना है तो फुटर में आप यहाँ पे ऐड फुटर पे क्लिक करो और यहाँ पे वॉक्स मीडिया डाल सकते हैं। जैसे मैंने डाला वॉक्स मीडिया, ठीक है, तो ये आपका फुटर बन गया। ये प्रोफेशनल वेबसाइट नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना। यहाँ पे आपको टेम्परेरी बनाना पड़ेगा जो भी बनेगी। अब देखिए यहाँ पे आपकी जो वेबसाइट है वो समथिंग समथिंग रेडी हो चुकी है। वेबसाइट रेडी होने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, पब्लिश बटन पे क्लिक करना है। और जैसे दोस्तों पब्लिश बटन पे क्लिक करोगे आपसे पे पूछा जा रहा है आपकी वेबसाइट का नेम, तो यहाँ पे देखिए मैं वॉक्स मीडिया डालता हूँ और वॉक्स मीडिया डालने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं this address is great but it's already taken. तो मैं यहाँ पे देखिए वॉक्स मीडिया सॉल्यूशंस डाल देता हूँ और अगर आप इसको भी देखेंगे तो ये भी नहीं है, तो मैं वॉक्स मीडिया सॉल्यूशन डाल देता हूँ, ये भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे एक लगा दूंगा। जैसे आप एक लगाएंगे ये देखिए आपको मिल चुका है, ये आपका डोमेन नेम है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे पब्लिश बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप पब्लिश बटन पे क्लिक करेंगे आपकी वेबसाइट पब्लिश हो चुकी है। और अगर आप इस वेबसाइट को देखना चाहें तो यहाँ पे देखिए आप इस वेबसाइट को देख सकते हैं। जो भी आपकी वेबसाइट पब्लिश हुई है उस वेबसाइट को आप आसानी से देख सकते हैं आपने कैसी वेबसाइट बनाई है। तो ये देखिए आपकी वेबसाइट इस प्रकार से आपने बनाई है। इसको थोड़ा अगर आप प्रोफेशनल बनाएंगे, तरीके से बनाएंगे तो आपकी वेबसाइट डेफिनेटली अच्छी बनेगी और अच्छी दिखेगी। तो इस प्रकार से दोस्तों आप गूगल पे अपने लिए कुछ ही मिनटों में फ्री वेबसाइट्स को बना सकते हैं google sites की मदद से। और आप अपने बिजनेस वगैरह की डिटेल डाल के अगर आप चाहें तो इस वेबसाइट पे कैंपेन वगैरह भी रन कर सकते हैं। अगर आप इसको प्रोफेशनल बनाना चाहते हैं तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपने जो डोमेन नेम डाला है उस डोमेन नेम को आप अपना खुद का डोमेन नेम परचेज करके ऐड कर दो। अगर आप ऐड करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप इसको थोड़ा बहुत कस्टमाइज करेंगे तो आपकी वेबसाइट प्रोफेशनल भी बन जाएगी। तो I think आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। वीडियो आज आपको कैसा लगा कॉमेंट करना। दोस्तों मेरा चैनल Digitalmarketingguruji, अगर आप अपने नॉलेज और स्किल्स को इंप्रूव करना चाहते हैं तो इस चैनल को मिस मत करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए डालता रहता हूं डेली नॉलेजेबल वीडियोस जिनको आप घर बैठे देख सकते हो और इन वीडियोस को देख के आप अपना नॉलेज और स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हो। इन वीडियोस को देख के आप घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग कैसे कर सकते हैं वो भी आप सीख सकते हैं। तो Digitalmarketingguruji चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करना इस चैनल को और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। वीडियो आज अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करना, इस वीडियो को शेयर करना। लाइक करोगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा। इसी प्रकार के शानदार वीडियोस मैं आपके लिए लगातार बनाता रहूंगा। आज की वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।